बच्चों किसी वीलियन में विले की मात्रा के आधार पर वीलियन का विभाजन किया जा सकता है। आईए इसे करके देखते हैं। इसके लिए हमने यहां दो बीकर लिया हुआ है। इसे बीकर कह और इसे खामान लेते हैं। बीकर में हमने 100 ml पानी लिया हुआ है। और बीकर खा में हम दो चम्मच नमक डाल देते हैं आईए अब हम इसे घोलते हैं और वीलियन प्राप्त कर लेते हैं बीकर का में भी हम इसी तरह नमक को अच्छी तरह से घोल लेते हैं इस प्रकार हमें यहां नमक के दो वीलियन प्राप्त हुए हैं इस वीलियन में विले की मात्रा कम है अता इसे हम तनू वीलियन कहते हैं और इस वीलियन में नमक की मात्रा रथात विले की मात्रा अधिक है एसे वीलियन को हम सांद्र वीलियन कहते हैं